अच्छा विपक्षिवाले मौका भी दे रहे हैं आज कल बोलने का कुई और विपक्षिवाले क्या-क्या बोल रहे हैं यह बताने की मुझे ज़रुत भी नहीं है दीपावली की शुबकामना है लपेटे में नेता जी की पूरी टीम की तरफ से आप सबको और रेवडियों का मौसम चल रहा है इस बीच दीवाली आ गई तो मैं कुछ सोन पापरी बांट देता हूं आज स्वागत है स्वागत है दीपावली में सोन पापरी का फीजन रहता है यह चुनावी दीपावली है अब जिन लोगों के हाथ में रेवडियां थी वह सोन पापरी का डिब्बा लेकर के जा रहे हैं जनता में और गा रहे हैं चुनावी दीपावली के सोन पापरी लेलो सोन पापरी आरे सोन पापरी लेलो सोन पापरी सोन पापरी लेलो सोन पापरी आई चुनावों बाली दीवाली सोगातों की लागी जड़ी रेवरी वाले सोच रहे ये जनता ना कर किसी के हाथों में चकरी है कहीं अनार का दाना है किसी का राकत घूम के आता कोई टिकली गनताना है लटू जलावे कोई नेता कोई घुमाए है फुल जड़ी और किसी का राशन गैस किसी की कोई लिए वार दाना है एक बार सरकार बना लें फिर देखेंगे क्या पकाना है आज बांट लो मुप्तर बड़ी जन से वाकी किस को पड़ी बहुत अच्छे का आपको आपको जीपा वजी किये मीठी मीठी जोन पाप्रियां बबारा को सुनिए अभी शुरू किया है मैंने तुनिए का आपका जो 26 दल गठबंदन इंडी एलाइंस है उसकी हालत ठीक नहीं चल लई है राहुल जी ने पहले तो सब को खटा कर लिया फिर दर्वाजे के एक तरफ हो गए बाकी सब दर्वाजे के उधर खड़े हैं यह बिधान सभा वाला इलाका है वो लोग सभा वाला इलाका है बीच में दर्वाजा है वहां से लोग दर्वाजा खटखटा रहे हों गा रहे हैं क्या गा रहे हैं सुनिए इधर राहुल जी के मंदिर भी बनवाया है धारा भी हटवाई है मोदी और शाह की जोड़ी अपनी पे अब आई है चब्विस दल के गट बंधन की उधरी तुरपाई है कुंडी खटका कर हारे तुमको ना सुध आई है राहुल से बोलें कुछ तो बोल हमारा क्या होगा अरे बोल हमारा क्या होगा चौबिस में होगा डबा गोल हमारा क्या होगा बोल हमारा बोल हमारा और कितनी कितनी आप कितनी लूज बॉलिंग कर रहे हैं सुनिएगा कि कभी इनसे भई गलती कभी उनसे भई गलती कोई गलती से कर बैठा किसी से हो गई गलती कभी इसकी जुवाँ फिसले कभी इसकी जुवाँ फिसले कभी इसकी जुवाँ फिसले कभी इसकी जुवाँ फिसले सुशाशन नाम से लेकिन दुशाशन सी जुवाँ फिसले हमारा भाग हमको देखकर खुद भाग जाता है कि बैथे उट पर भी हो तो कुट्ता का अगर हो उट पर बैथे तो कुट्ता का ऐसे बजते हैं जैसे ढोल हमारा क्या होगा ढोल हमारा और देखिए सर बिहार के कितने तेजस्वी लोग हैं और तेजस्वी के चाचा कितने तेजस्वी हैं उनके बयान पर अगर हमने आज नहीं कहा तो पर कब कहेंगे एक बिल्कुल छोटी सी पेरोडियोस नाता हूँ आनल लीजेगा ख़तना सबको पता है मौज लीजेगा के खाली पिली बीच सदन में बखान किया रे सुशासन बाबू ने कैसा बयान दिया रे बात पर दे किती पर खुली खुली बताई बाद अब कहना सके लाज उन्हें ना आई नहीं कंट्रोल किये पर दे खुल दिये एकदम बोल दिये बाद में फिर जोड़े हार हमें तो इतना कहना है कि यह जो जाडू पंजा साइकिल सब जाएंगे हार भगवा रंग में रंग जाएगी जनता की सरकार यह पुरा है जाडू पंजा साइकिल वाइकिल सब जाएंगे हार भगवा रंग में रंग जाएगी जनता की सरकार आप यह वाइकिल पर सबार हो देखिए मैं फोजदार जी का बड़ा सम्मान करता हूं बड़ा प्यार भी करता हूं उनसे पर आज थोड़ी मुझे शिकायत है उनसे कि कि जिस तरह से उन्होंने दो भी पार्ट मार मार के धुलाई करी एक शरीफ आदमी अगरवाल जी कि उस तरह नहीं करनी चाहिए थी क्योंकि मैं जानता हूं अगरवाल जी बहुत ही अच्छे इंसान है और इतना इतनी सक्ती से पेश नहीं आना चाहिए था आपने अगरव सवाल जी को समीज पात्रा समझ लिया अब सवाल उठता है कि इन्होंने कहा कि हमारी सरकार आएगी आपकी सरकार आएगी क्या आपकी सरकार तो है यही तो सवाल है यही तो रोना है कि आपकी सरकार है अब तो सवाल यह है कि कब जाएगी नहीं हमने का है भगवा रंग में रंग जाएगी जनता की सरकार हमने यह नहीं का सरकार आएगी तो अब तक जनता की सरकार नहीं है अभी है फिर से